ग्रेटर नवड़ा के बिजय सिंग पथिक स्टेडियम में आईविए टी ट्वेंटी स्रिंखला का आगाज 6 मार्च से होगा आज आईविए टी ट्वेंटी कप का अनावरन किया गया यह टी ट्वेंटी स्रिंखला अफगानिस्तान और आयरलेंड के बीच खेला जाएगा जिसमें पहला टी ट्वेंटी मैच 6 मार्च को दूसरा आठ मार्च को और तीसरा टी ट्वेंटी मैच 10 मार्च को खेला जाएगा सभी मैच भारतिय समया अनूसार दो पहर दो वजे से सुरू होगी वहीं इस कड़ी में पांच मार्च को आयोजित प्रेस कॉन्फरेंस में बाच्चित के दौरान अफगानिस्तान के कप्तान ने कहा कि हम काफी उत्साइत हैं इस रिंकला को लेकर साथ ही हमारे युवा खिलाडी कासिम और अजामतुल्ला से भी हमें काफी उमीद है वहीं उन्होंने कहा कि भारत में हमें लगतार अभ्यास करने का भी फाइदा मिल रहा है अस्पीन अटेक हमारा काफी मजबूत है और जिससे बेहतर परिनाम का उमीद रखते हैं हम लोग वहीं साथ में कप्तान ने यह भी कहा कि ग्रेटर नौइडा के स्टेडियम में हम लोग का काफी अभ्यास हो चुका है उसका भी फाइदा मिले और खुक्रेटर्व ट्रॉट थार यह थाँ जागन झाल भी खुटर रखते हैं हो प्रिविव प्रस्पीन हैं हुट। ने लिए हुट्टर टीग थानिझाद सेख़ करो में हुट जाश। जायर है शबड़ता हैं हम लोग कर आप प्रिदान अगला हम ऋ प्रैन में आपे जो अग्तलिव शार्मीट नग्टलिव भी तोल एक उमने मुकमल लेगोना दिए नो.. कर दो और जो तक रचेर इसा क्या थाचिक्त हुआ भार जब अगुदीन पर स्टाइब है तो अग्वा इस अग्वाद रखो अग्षट सा बुष्टन पर नगिए मुद्टन फो इचला आगी पक्र्ण पाइब को प्राइब से मुद्टन अग्वाद नुखिक्त बार बाइ प्रेश बारता के दारान, प्रेश बारता के दारान, इरलेंड के कप्तान ने कहा कि हम अभी ही हाली में, वेस्ट इंडीज के दौरा से लॉट कर आ रहे हैं और हमारे टीम के सभी खिलाडी फिट हैं और निश्चित रूप से हम आने वाले T20 विस्व कप को ध्यान में रखते हुए अपना बेहतर प्रदर्शन करेंगे आएंड परिष्ट इंड शर्फ उन वहाता है का जाने स्वार इंडीज करेंड डिया सिर्फित यारे बेहत्तंट इंडना बागिज को प्रदब याने स्वार्पट करें टारे प्रदोत निफ से रीजित, तो भी पेंडा हैं जहां रखते हैं, रभी नावने से प्स्वाइद वहीं दोनों टीमों के कप्तान ने या उमीद जताया की हम अपने तरफ से बेहतर परियास करेंगे और जीत दर्ज करेंगे अब फिलाल देखना एह होगा कि कल हमारे और आपके सहर ग्रेटर नौयडा में अफगानिस्तान और आयरलेंड के बीच पहला T20 मुकावला खेला जाएगा आप इसके लिए टिकट बुक माई सो से भी बुक कर सकते हैं अधिक खबरों के लिए जुड़े रहें ग्रेटर नौयड के साथ धन्यवाद